सीमा हैदर जो अपने प्यार के लिए पाकिस्तान से सभी सीमाय पार करके भारत की सरहत पर पहुँची थी उस समय सीमा सचन की जोड़ी सोशल मीडिया की संसनी बनी थी लेकिन अब इस प्यार की कहानी को नजर लगती दिख रही है वो इसलिए सीमा सचन के मारपीट की खबरे सामने आ रही है दरसल सोशल मीडिया में इन दिनों एक नया वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है जिसमें ग्रिटर नोड़ा में सचिन के साथ रहने वाली सीमा हैदर के साथ कथित रूप से मार पीट का दावा किया जा रहा है सीमा हैदर अपने चेहरे और हातों पर चोट के निसान दिखाती नजर आ रही है सचिन द्वारा सीमा से मार पीट का इस वीडियो में दावा किया जा रहा है वीडियो में अपने सरीर के जख्म दिखाते हुए सीमा हैदर रोती हुई नजर आ रही है इन तस्वीरों में साफ साफ सीमा और उसके जख्मों को देखा जा सकता है हाला कि इंटरनेट पर जैसे ही ये वीडियो वाइरल हुआ तो पुलिस ने सीमा हैदर से संपर किया जिसके बाद पता चला कि वाइरल वीडियो पूरी थरे से फरजी है महीश परव सचिन और सीमा भी सामने आए और पूरी बात बताई नमस्कार, जै शिरराम, रादे रादे, सभी को तो मैं सीमा मीना, wife सचन मीना मैं अपने रूख पूरा उतर परदेश डौईडा में रह रही हूं और मेरी मीना फैमिली बहुत अच्छी है और मीना जी के साथ मैं बहुत अच्छे से रह रही हूं कुछ न्यूस चैनल पाकिस्तानी न्यूस चैनल मुझी शरम आती कि रमजान के पावित्र महीनी में भी जूट बोलने से बात नहीं आ रहे है वो नहीं समझते कि मैं भारत में हूँ उतर परदेश में हूँ वो नहीं समझते के यहां के मुख्य मंतरी महराज योगी जी के सरक्षण में हूँ मैं और उनके सरक्षण में कोई महीला, कोई औरत, कोई व्यक्ति दुखी रही नहीं सकता और मैं अपने भाई वकील डॉक्टर एपी सिंग के साथ लगातार कॉंटेक्ट में रहती हूँ आज सीमा हैदर के वकील की भी प्रती किया सामने आई जिसमें उन्होंने साफ साफ इस दावे का खंडन किया और बताया कि आर्टीफीसियल इंटेलिजन्स की मदद से पाकिस्तान वीडियो बना कर बदराम करने की शाजिस कर रहा है। इंटेलिजन्सी के तहत बना बना के नकली डाल रहे हैं वो लोग अपनी दुपाने चला रहे हैं, अपने यूटूब चैनल चला रहे हैं, जो कि पुरी तरह से गलत है, पिछले दिनों आपने देखा, कहीं दिखाया गया सीमा के दद्या ससुर एक्सपायर हो गए, कहीं ससु चैनल ऐसा कर रहे हैं, कुल मिलाकर सोसल मीडिया पर वाइरल हो रहा ये वीडियो फरजी और भ्रामक है, जिसका खंडन खुद सीमा हैदर ने कर दिया है झाल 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 झाल